हेलो बच्चा party, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो के अंदर मैं आपसे दो इंपॉर्टेंट चर्चा करने वाला हूँ। पहला आपके मैथ्स के weightage यानी कि प्रायोरिटी लिस्ट यानी कि 80-20 प्रिंसिपल के बारे में कि कैसे आप 20% एफर्ट्स लगा के 80% मार्क्स फैच कर सकते हो। आपके रिवीजन की प्रायोरिटी सीक्वेंस क्या होनी चाहिए जो आप अपने लेवल पे कर रहे हो। एट the same time आपके Economics और मैनेजमेंट का मैंने MCQ session plus revision session Unacademy के अंदर लिस्ट किया, तो वहां आप क्लास कैसे ज्वाइन करना है। इसके पहले आप Unacademy नहीं यूज करते थे तो आपको थोड़ा समझाना पड़ेगा कि आप क्लास को कैसे ज्वाइन कर सकते हो। देखो फटाफट से पहले आप सभी बच्चों को पता होगा कि आपका जो एग्जाम है उसका क्वेश्चंस का पैटर्न कैसा होता है। 50 क्वेश्चन आते हैं, 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, तो टोटल 100 मार्क्स के क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलते हैं हर सब्जेक्ट के अंदर। तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको एक बार मैथ्स का weightage बता देता हूँ। तो जैसा कि आपको पता है आपका statistics वाला पोर्शन है यहाँ से स्टार्ट होता है, ये तो आपका थ्योरी वाला चैप्टर है और यहाँ से आपके मेन न्यूमेरिकल स्टार्ट होते हैं। तो मैं आपको चैप्टर बाय चैप्टर बता देता हूँ कि कौन से कौन से चैप्टर से आप कितने कितने एमसीक्यू एक्सपेक्ट कर सकते हो। थोड़ा बहुत weightage ऊपर नीचे इंस्टीट्यूट करते हैं हर बार। तो देखो सबसे पहले जो आपका थ्योरी वाला चैप्टर है, स्टैट्स आपको पहले करना है, मैथ्स से आपको पहले स्टैट्स रिवाइज करना है जब आप अपने लेवल पे रिवाइज करोगे, ठीक है। तो देखो स्टैटिस्टिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, ये सारे चैप्टर मिला के, ये सब थ्योरी है और बहुत बड़ा नहीं है, बहुत छोटू सा चैप्टर है ये, ठीक है। तो ये सारा मिला के इसका यूट्यूब वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। I think 3 या 4 वीडियो में मैंने ये पूरा थ्योरी वाला पोर्शन आपका कवर कराया हुआ है, ठीक है। 2 से 3 क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, मैक्सिमम 3 क्वेश्चन आएंगे, उससे ज्यादा नहीं आएंगे, ठीक है। 2 से 3 क्वेश्चन। अब उसके बाद, और ये बहुत कम एफर्ट्स लेगा, इसका मतलब आप समझो बस आप वीडियो देख के चले जाओ एग्जाम में तो भी आपको क्वेश्चन बन जाएगा। सिर्फ इसका वीडियो देख के चले जाओ तो भी आपको क्वेश्चन बन जाएगा। वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है statistics थ्योरी की, ओके। उसके बाद आपका जो measure of central tendency and dispersion आएगा, तो देखना मीन, मीडियन, मोड और मीन डेविएशन, ये वाले टॉपिक से आप एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट करो। रेंज, क्वार्टाइल, क्वार्टाइल डेविएशन से भी एक क्वेश्चन, स्टैंडर्ड डेविएशन से 2 क्वेश्चन आएंगे, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन से आपको 2 क्वेश्चन आएंगे, कार्ल पियर्सन और बोली ऑफ स्क्यूनेस से आप एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो मोटा मोटा यहाँ से इस टॉपिक से आप 7 से 8 क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो इन टोटल। मैंने आपको चैप्टर वाइज भी बता दिया है क्या है, तो उसके अकॉर्डिंग आप प्रायोरिटाइज कर सकते हो। ये सब ना टाइम पास टॉपिक है, मतलब इसका आप एक बार देखे हुए हो ना, आपको फॉर्मूला पता है ना। देखो एग्जाम में हमको प्रेजेंटेशन तो करनी नहीं है, तो इंस्टीट्यूट ऐसा तो पूछेगी नहीं डायरेक्ट मेथड से बनाओ या किसी और मेथड से बनाओ, ठीक है, स्टेप डेविएशन या क्या बोलते से बनाओ, तो ये आपसे नहीं पूछेगी इंस्टीट्यूट। इंस्टीट्यूट आपसे सीधा आंसर पूछेगी, आपको क्या करना है, आंसर टिक करना है। ओके ओके भैया, ठीक है। अब उसके बाद देखो कोरिलेशन रिग्रेशन, ये भी अपने आप में एक इजी टॉपिक बनता है। कोरिलेशन और रिग्रेशन आपको बस निकालना होता है। रिग्रेशन में क्या है, रिग्रेशन इक्वेशन वाले क्वेश्चन होते हैं, उसमें ज्यादातर इंस्टीट्यूट वही पूछती है, बता दो मीन क्या होगा, है ना, या ये सब इंटरसेक्शन पॉइंट पे आपको निकालना होता है। कोरिलेशन में क्या है, डायरेक्ट फॉर्मूला याद करो, काम खत्म, ठीक है। तो यहाँ पर आप टोटल इस पूरे टॉपिक से पूरा मिला के, ठीक है, और ये भी याद रखना कि इन टॉपिक्स में थोड़ा इन टॉपिक्स का भी ज्ञान यूज होता है। ये आपको टोटल मिला के 7 से 8 क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेंगे अकेले। यस भैया, इतना ज्यादा weightage. हाँ, स्कैटर डायग्राम से आपके 1 से 2 क्वेश्चन आएंगे, 1 एक्सपेक्ट करो, मैक्सिमम 2 एक्सपेक्ट करो, ठीक है। कार्ल पियर्सन कोरिलेशन वाला जो होगा और रिग्रेशन एनालिसिस आपका होगा, यहाँ से भी आप 2-2 3-3 क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो, 2-2 3-3 क्वेश्चन यहाँ से भी आते हैं, ठीक है। तो ये आपका 7 से 8 क्वेश्चन का weightage बनाता है, ओके। उसके बाद देखो प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी से आपके भर भर के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, 5 तो मिनिमम आएंगे, 5 तो मिनिमम आएंगे, मैक्सिमम 7-8 तक चले जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका प्रोबेबिलिटी वाला पोर्शन हो गया। प्रोबेबिलिटी के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ मेरे यूट्यूब चैनल में जो वीडियो है वो आप प्रोबेबिलिटी की देख लो और उतना करके चले जाओ, आपके प्रोबेबिलिटी के मेजोरिटी क्वेश्चन बन जाएंगे। मतलब मान लो 7 क्वेश्चन आए, 5 तो बनी जाएंगे, ठीक है। अगर 2 क्वेश्चन मान लो टफ दे दिया इंस्टीट्यूट ने या न्यू टाइप का दे दिया, तो वो अगर आपको नहीं भी बना, आप सिर्फ प्रोबेबिलिटी में भैया कभी जीवन में प्रोबेबिलिटी पढ़ा भी नहीं हो तो भी बन जाएगा। प्रोबेबिलिटी में बस आपको मेरा यूट्यूब वीडियो देखना है प्रोबेबिलिटी का, और प्रोबेबिलिटी के ऑल एमसीक्यू वाला वीडियो, 2 वीडियो आपको देखना है। प्रोबेबिलिटी का आपको मेरा यूट्यूब वीडियो देखना है और प्रोबेबिलिटी का ऑल एमसीक्यू वाला वीडियो देखना है, that's it. आपका प्रोबेबिलिटी में आराम से आपको ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, ऑलमोस्ट, ठीक है। इंडेक्स नंबर टाइम सीरीज का हमने रिवीजन कर लिया है, यहाँ से भी आपको 2-2 3-3 क्वेश्चन आते हैं हर टॉपिक से, मतलब इंडेक्स नंबर से 2-3 क्वेश्चन आएगा और ये आपके टाइम सीरीज वाले से भी 2-3 क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये आपके ये वाले पोर्शन हो गए बेटा, ये ना आपका ईजी वाला पोर्शन है, ईजी केक है ये, समझे। केक बनाने में बहुत मेहनत लगती है, हाँ भैया बहुत मेहनत लगती है। पहले केक का बैटर रेडी करो, उसको ऐसे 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 करते रहो बहुत देर तक, ठीक है, फिर उसको चढ़ाओ, ऐसा वाला होता है ना। नहीं, पर ये यहाँ पर ऐसा नहीं है, ये इजी केक है बेटा, ये ना ये इजी वाला केक है, समझे। हाँ, अब देखो, अब आते हैं मैथ्स वाले पोर्शन में, जहाँ से तुम ज्यादा डरते हो, तो वहां मैं आपको प्रायोरिटी लिस्ट बता देता हूँ, उसके अकॉर्डिंग आप, जैसे कुछ बच्चों को इंडाइसेस एंड लॉग टफ लगता है, उससे आपको सिर्फ 2 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इंडाइसेस एंड लॉग कुछ बच्चों को टफ लगता है, वहां से आपको सिर्फ 2 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। देखो रेशियो वेरिएशन प्रपोर्शन से 2 क्वेश्चन, वेरी इजी चैप्टर, आराम से, मतलब ये पूरा चैप्टर ही आधे घंटे का है, आधे घंटे में पूरा चैप्टर ही खत्म हो जाता है, ठीक है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी और एन्युटी मैंने आपको करा दिया, ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग, थोड़ा टेक्निकल चैप्टर है, और 2-3 क्वेश्चन आपको यहाँ से भी देखने को मिलेंगे। अर्थमेटिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन पूरा कैल्सी पढ़ाने वाला चैप्टर है, इसके भी एमसीक्यू आपको मेरे चैनल पे ही मिलेंगे। देखो ये जो भी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ पूरा कंटेंट आपको मेरे चैनल में भी मिल जाएगा। इसके 2 क्वेश्चन और टाइम एंड डिस्टेंस एकदम छोटू सा चैप्टर है, इससे आपको एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट आप कर सकते हो या फिर 0 भी कर सकते हो, ठीक है। मैं ये जो weightage बता रहा हूँ बेटा, these are subjected to be change, मतलब 1-2 क्वेश्चन ऊपर नीचे होता रहता है। अलजेब्रा की बात करोगे तो सेट थ्योरी और वेन डायग्राम से 2 क्वेश्चन आएंगे, ये बहुत ईजी चैप्टर है तो ये आप करके जाओगे। इंडाइसेस एंड लॉग आप चाहो तो आप छोड़ सकते हो, अगर आप अभी तक नहीं किए हो तो, इससे सिर्फ 2 क्वेश्चन आते हैं। परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से 3-4 क्वेश्चन आते हैं, इसका सबसे ज्यादा weightage है, 3 से 4 क्वेश्चन आते हैं पूरे पूरे सिलेबस के अंदर का, मैथ्स का सबसे ज्यादा weightage इसका है, ठीक है। और 2-3 क्वेश्चन क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये पूरा चैप्टर बेटा कैलकुलेटर वाला है, कैलकुलेटर और ऑप्शन से खेलने वाला चैप्टर है ये।
बस ऑप्शन से खेलो और आगे बढ़ो, ठीक है। कैलकुलस पोर्शन जो है वो आपका अपने आप में एक अच्छा खासा टफ चैप्टर है, बहुत कॉन्सेप्चुअल पोर्शन है ये, और यहाँ से आपको सिर्फ 2 से 3 क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अगर आप मेरे से ये पूछोगे कि भैया मैंने अभी तक मैथ्स पढ़ा नहीं है और इस पॉइंट ऑफ टाइम में कौन से चैप्टर मुझे बिल्कुल नहीं करने चाहिए, तो मैं बोलूंगा इंडाइसेस एंड लॉग मत करो, कैलकुलस मत करो, बस। बाकी तो मेरे ख्याल से कोई भी चैप्टर ऐसा सच नहीं जो छोड़ने लायक है। प्रोबेबिलिटी भी मैं नहीं बोलता हूँ छोड़ने को, कि प्रोबेबिलिटी फाउंडेशन में बहुत बहुत लिमिटेड है, बहुत लिमिटेड भाई। प्रोबेबिलिटी महासागर है, उस महासागर का एक ग्लास पानी आपके सिलेबस में, समझ रहे हो, पैसिफिक ओशियन है प्रोबेबिलिटी, और वहां से एक ग्लास पानी निकाल लो, वो आपका सिलेबस है प्रोबेबिलिटी का। तो उतना बेटा एक ग्लास पानी आप पी सकते हो ना, भले खारा पानी है, खारा पानी है, नमक है उसमें, है ना, पर आप पी सकते हो। ओके ओके, ठीक है। तो ये आपका पूरा weightage है और इससे आपका 100 मार्क्स का पूरा सिलेबस बनता है, है ना। जैसे देख लो आप क्वेश्चंस काउंट करो, 2 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34, ठीक है, और 34, और यह आपका हो गया 7, तो ये हो गया 41 41 42 43 44 45, और जो मैंने वो अपर लिमिट लगाई है कुछ कुछ चैप्टर में, तो वहां से 5 क्वेश्चन, तो आपके टोटल 50 क्वेश्चन इस प्रकार से बनेंगे। तो ये आपका मैथ्स का हो गया बेटा प्रायोरिटी लिस्ट। उसके अकॉर्डिंग आपको चैप्टर सेट करने हैं। पहले सारे बच्चे statistics वाला पोर्शन कर लेंगे अपने लेवल पे, ठीक है, और उसके बाद सबसे पहले तो बेटा ये कर लो, ये तो एक वीडियो में मैंने खत्म किया है, एक वीडियो मैंने खत्म किया है और इतनी गजब की ट्रिक से सॉल्व कराया है, इतना गजब एकदम जोरदार सारे क्वेश्चन सॉल्व है मॉड्यूल के, ठीक है, से सॉल्व कराया है कि आपका बेटा यहाँ पर कम से कम 5 क्वेश्चन पक्का पक्का बन रहा है आपको, यहाँ के 5 क्वेश्चन आपके पक्का बन जा रहे हैं। एक प्रोबेबिलिटी कर लो वीडियो देख के, बाकी ये मैं लाइव में लेने वाला हूँ, ये मैं लाइव में लेने वाला हूँ, वहां अटेंड कर लेना, और इसकी भी आपको वीडियो देखनी है। ओके यस, और ये वाले पोर्शन हमारे अभी चल ही रहे हैं मैथ्स में, धीरे धीरे करके हम आगे बढ़ ही रहे हैं। ओके यस, अब देखो मैं आपको बता रहा हूँ कि Economics और एक मैनेजमेंट आपका जो सब्जेक्ट है उसके अंदर मैं आपका एकदम फास्ट ट्रैक रिवीजन, ठीक है, फास्ट ट्रैक वाला रिवीजन, ठीक है, और इसके प्लस एमसीक्यूज, इसके प्लस एमसीक्यूज, मेरे वाले एमसीक्यू आपने अभी तक सॉल्व किए नहीं होंगे, वो मैं आपका Unacademy के अंदर लेने वाला हूँ। Unacademy आपको पता होगा एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है। अब Unacademy में लेने का पर्पस आपको पता है, वहां पर पोल का ऑप्शन होता है और पोल करने में भैया मजा आ जाता है, है ना, पोल करने में मजा आ जाता है। तो ये वाले क्वेश्चंस क्या होते हैं, क्वेश्चंस आपने कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, उसके बाद आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, घर में बैठ के आप करोगे। मैं आपको लाइव क्लास में पोल में फटाफट फटाफट आपके क्वेश्चन सॉल्व करा दूंगा एमसीक्यू के, और फिर वही एग्जाम में आ जाएंगे, बहुत मजा आ जाएगा, है ना। और ये मजा मैं हिंदुस्तान के हर बच्चे को देना चाहता हूँ जो CMA foundation कर रहा है। तो आपको क्या करना है, हमको भैया बस इतना करना है, इस वीडियो को आप शेयर कर दो, सब जगह शेयर कर दो। भैया कहाँ शेयर करें, सब जगह। भैया फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दे, हाँ डाल दो। हो सकता है ना कि आपके फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप के कोई रिलेटिव का कोई बच्चा या उनके पड़ोसी का कोई बच्चा कर रहा हो CMA, तो उन तक भी पहुंच जाएगा। तो बेटा चैरिटी है बेटा, ये क्या है, ये चैरिटी NPO है बेटा, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, चैरिटी है। ओके, अब भैया ज्वाइन कैसे करना है सेशन को, it's very simple. आपको ना इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक लिंक मिलेगी, वो लिंक में लिखा रहेगा Unacademy लाइव क्लास फ्री है, फ्री है, पैसा नहीं देना है, ठीक है। उस पर क्लिक करना है, आप Unacademy के ऐप में रिडायरेक्ट हो जाओगे। वहां आपको जैसे बेसिक बेसिक सोशल मीडिया में रजिस्टर करते हो ना, मोबाइल नंबर, अपनी डिटेल्स डालनी है, आप वहां रजिस्टर हो जाओगे। रजिस्टर हो जाओगे, वहां क्लास के अंदर जाना और नोटिफाई मी में क्लिक कर देना। नोटिफाई मी में कब है भैया क्लास? बेटा क्लास शाम को 8 बजे, शाम को 8 बजे है लाइव क्लास, 1 घंटे की क्लास है, ठीक है, 1 आवर की क्लास है, 8 से 9, 8 से 9। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी है बस उस पर क्लिक करो, डायरेक्टली मेरी क्लास में रिडायरेक्ट हो गए। ऐसे ढूंढने जाओगे तो नहीं मिलेगी, ऐसे ढूंढने जाओगे तो नहीं मिलेगी। भैया अगर क्लास में कुछ कोड मांगा तो, मान लो कोड मांगता है तो वैसे नहीं मांगना चाहिए, अगर कोड मांगा तो हार्दिक मिश्रा 1607 आप ये कोड यूज करोगे तो आपकी क्लास अनलॉक हो जाएगी, नहीं तो वो लॉक्ड रहेगी। देखो फ्री में आपको क्लास एक्सेस करना है तो आपको कोड लगाना पड़ेगा, और कोड आप कैसे लगाओगे, हार्दिक मिश्रा 1607 आप कोड लगाओगे तो आपकी क्लास अनलॉक हो जाएगी। मेरी क्लास को अनलॉक करने के लिए ये कोड है, ठीक है, ओके यस। तो आपको आज शाम को 8 बजे आना है और मजे उठाने हैं आज के लाइव सेशन के, that is economics and management. पहले हम इको करेंगे, फिर हम मैनेजमेंट करेंगे। भैया आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है मार्केट्स। आज का टॉपिक है main market forms. Markets topic पढ़ा है आपको, बस सबसे ज्यादा weightage है इसका पूरे सिलेबस में, सबसे ज्यादा weightage है, इसलिए सबसे पहले करा रहा हूँ। तो आज हम मार्केट्स करेंगे शाम को। पता है ना वो मार्केट्स का टाइप? हाँ भैया, perfect competition, imperfect competition, monopoly होता है, ओलिगोपोली होता है, डुओपोली होता है, पोलीपोली होता है, तो वही वाला टॉपिक आज हम करेंगे। ओके, तो मिलते हैं बच्चों शाम को। आप पक्का पक्का से सेशन में रजिस्टर करके अपने आप को नोटिफाई कर लेना, ऐप डाउनलोड कर लेना Unacademy, या लैपटॉप में देख रहे हो तो डायरेक्टली, ठीक है। बस इस वीडियो पे इतना ही। कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। लाइव सेशन आप यूट्यूब में भी और Unacademy में दोनों जगह अटेंड कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.